hello friends, कैसे हैं आप सब। Welcome to my YouTube channel medical Mohanish. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में आज हम सीखेंगे कि hypogynous, Perigynous और Epigynous क्या होता है और उसके एग्जाम्पल को याद करने के tricks. तो फ्रेंड्स, आज की ये topic NCERT 11th chapter 5 morphology of flowering plant से है। तो फ्रेंड, एक टिपिकल फ्लावर में चार अलग-अलग टाइप के पार्ट्स होते हैं, Calyx, Corolla, Androecium और Gynoecium, और ये सभी पार्ट थैलेमस पर आकर जुड़े होते हैं। थैलेमस क्या होता है? थैलेमस किसी फ्लावर के पेडिकल का सोलन एंड होता है, या फिर हिंदी में कहें तो किसी फूल के डंठल का सबसे ऊपरा किनारा, उसे हम कहते हैं थैलेमस। तो फ्रेंड्स, ये है थैलेमस, जिसके सबसे आउटर में होता है Calyx, और भीतर जाएं तो होता है Corolla, और भीतर जाएं तो मिलेगा Androecium, और सबसे भीतर में होता है Gynoecium. तो अगर हम Gynoecium को अलग से देखें तो Gynoecium के तीन पार्ट होते हैं। सबसे ऊपर का पार्ट Stigma, बीच वाला style और सबसे नीचे का पार्ट कहलाता है ovary. और इसी ovary के रिस्पेक्ट में किसी फ्लावर को Calyx, Corolla और Androecium के पोजीशन के बेसिस पे तीन पार्ट में बांटते हैं, hypogynous, Perigynous और Epigynous. और वो कैसे, समझिए। तो फ्रेंड्स, ये है किसी अननोन फ्लावर के ovary का डायग्राम। अब अगर इस फ्लावर में Calyx, Corolla और Androecium ovary के नीचे से निकले तो उसे हम कहेंगे hypogynous, और अगर इसी फ्लावर में Calyx, Corolla और Androecium ovary के ऊपर से निकले तो उसे हम कहेंगे Epigynous. और अगर Calyx, Corolla और Androecium ovary के ऊपर से और नीचे से दोनों जगहों से ना निकलकर ovary के चारों ओर से निकले या फिर ovary के लेवल से निकले तो उसे हम कहेंगे Perigynous. पेरी का मतलब होता है अराउंड या फिर चारों ओर। तो चलिए फ्लावर के इन्हीं तीनों टाइप्स को थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं। तो फर्स्ट पढ़ते हैं hypogynous. जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है, हाइपो मतलब नीचे और गाइनस मतलब ovary. तो चलिए डायग्राम देखते हैं। ये है ovary और इसके नीचे से निकल के आ रहा है Calyx, Corolla और Androecium. अब ovary के नीचे से निकल के आ रहा है इसलिए हम इसे कहेंगे hypogynous. अब Calyx, Corolla और Androecium ovary के नीचे है इसलिए हमने कहा hypogynous. लेकिन Calyx, Corolla और Androecium नीचे है तो ऊपर क्या है? ऊपर तो ovary है, तो वो ऊपर है इसलिए हम उसे कहेंगे सुपीरियर ovary. तो फ्रेंड्स, hypogynous फ्लावर का एग्जाम्पल है चाइना रोज, मस्टर्ड और ब्रिंजल।
इन एग्जाम्पल्स को आप ट्रिक के थ्रू याद कर सकते हैं। तो ट्रिक है China must bring super hero, China को सुपर हीरो लाना ही पड़ेगा। तो हमारे फर्स्ट वर्ड चाइना से हो गया चाइना रोज, मस्ट से हो गया मस्टर्ड, और ब्रिंग से क्या हो गया? ब्रिंग से हो गया ब्रिंजल। सुपर हमको ovary के पोजीशन को बताएगा, जो कि सुपर से हो जाएगा सुपीरियर, और हीरो से हाइपो, हीरो हाइपो मतलब Hypogynous. तो इस तरह से आप पूरे Hypogynous को इस ट्रिक की मदद से इजीली समझ सकते हो और इजीली याद भी कर सकते हो। तो चलिए अब नेक्स्ट पढ़ते हैं Epigynous. ये भी नाम से ही पता चल गया, एपी मतलब हो गया ऊपर और गाइनस मतलब ovary. तो एपी में ऊपर क्या होगा? ऊपर होगा Calyx, Corolla और Androecium. तो चलिए डायग्राम देखते हैं। तो डायग्राम में आप जैसा कि देख सकते हैं कि थैलेमस के दोनों किनारे ऊपर की ओर ग्रोथ करके ovary को पूरी तरीके से ढक लिए हैं। अब फ्लावर के बाकी पार्ट Calyx, Corolla और Androecium ये फ्लावर के ऊपरी पार्ट से निकलते हैं, जहां पर थैलेमस के किनारे आकर जुड़े हुए हैं। अब क्योंकि Calyx, Corolla और Androecium ovary के ऊपर से निकल रहे हैं, इसलिए हम इसे कहेंगे Epigynous. अब Calyx, Corolla, Androecium तो ऊपर है, फिर नीचे क्या है? नीचे है ovary. तो इस प्रकार के ovary को हम कहेंगे इंफीरियर ovary. इंफीरियर का मतलब ही नीचे होता है। तो फ्रेंड्स, Epigynous फ्लावर का एग्जाम्पल है सनफ्लावर, कुकुम्बर और गुआवा। इन एग्जाम्पल्स को आप ट्रिक के थ्रू भी याद कर सकते हैं। तो इन एग्जाम्पल्स को याद करने का ट्रिक है episode sun in Kuku and गु। किसी मूवी के एपिसोड का नाम है सन, जो कि कुकू और गु नाम के दो प्लेटफॉर्म में अवेलेबल है। तो हम उसे कह रहे हैं episode sun in Kuku and गु। तो फ्रेंड्स, हमारे ट्रिक के फर्स्ट वर्ड एपिसोड से हो जाएगा Epigynous, episode epigynous. Next sun से हो जाएगा सनफ्लावर, इन से हो जाएगा इंफीरियर, जो कि ovary के पोजीशन को बता रहा है। नेक्स्ट कुकू, तो कुकू से हो जाएगा कुकुम्बर और गु से हो जाएगा गुआवा। तो इस प्रकार से आप एक इजी से सेंटेंस से Epigynous के सारे एग्जाम्पल्स को और पूरे Epigynous को इजीली याद कर सकते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट पढ़ते हैं Perigynous. ये भी नाम से ही पता चल रहा है, पेरी मतलब होता है चारों ओर या फिर सेम लेवल, और गाइनस मतलब होता है ovary. तो चलिए डायग्राम देखते हैं। तो डायग्राम में जैसा कि आप देख सकते हैं कि ovary और थैलेमस के दोनों किनारे बिल्कुल एक ही लेवल पे है, एक ही हाइट पे है।
अब क्योंकि ovary और थैलेमस एक ही हाइट में है तो थैलेमस से निकलने वाले Calyx, Corolla और Androecium भी ovary के सेम लेवल में होंगे, ovary के सेम हाइट में होंगे। तो इस प्रकार के फ्लावर अरेंजमेंट को हम कहेंगे Perigynous. अब डायग्राम में ovary को देखिए, ये ovary फ्लावर के बाकी पार्ट के कंपेयर में ना तो ऊपर है और ना ही नीचे है, तो हम इसे सुपीरियर भी नहीं कह सकते और ना ही इंफीरियर कह सकते हैं। तो इस प्रकार के ovary को हम कहेंगे हाफ सुपीरियर ovary या फिर हाफ इंफीरियर ovary. तो फ्रेंड्स, Perigynous फ्लावर का एग्जाम्पल है प्लम, रोज और पीच। इसको आप छोटे से ट्रिक के थ्रू याद कर सकते हैं। तो ट्रिक है बस P R P. P R P मतलब हो गया प्लम रोज पीच। जैसे आपने हीलियम नियॉन ऑर्गन करके याद कर लिया है, वैसे ही इसको रिदम में याद कर लेना, plum rose peach, P R P, plum rose peach. तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का कंप्लीट वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। मिलता हूँ नए वीडियो के साथ बहुत जल्द, तब तक के लिए बाय बाय।